नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का बातें बाजार की पर। मैं हूं ankit avasthi, आप हैं मेरे साथ में एक ऐसे सेशन पर चर्चा करने के लिए जिससे आपको एक कहानी, एक पिक्चर, एक मतलब ऐसा मोमेंटम बनेगा आज की स्टोरी का, क्योंकि वो जानना इसलिए जरूरी है कि हर एक चीज किस तरह से बात का बतंगड़ बनती है। कभी कभी से सुना होगा ना, बात का बतंगड़ क्या होता है, तो बात का बतंगड़ बनते हुए आज मैं आपको एक कहानी सुनाने वाला हूं कैसे 2008 में एक कंपनी जिसका नाम था Lehman Brothers, उसके दिवालिया होने पर जाने कितने लोगों की तो जॉब चली गई, कितनों के घर बिक गए, कितने ही लोग संकट के उस दौर में मृत्यु को गले लगा लिए। आज एक ऐसे संकट के बारे में मैं आपसे चर्चा करूंगा, कैसे वो बाहर बना, क्या हुआ था अर्थव्यवस्था में वर्ष 2008 के दिन, 15 सितंबर 2008 के दिन। आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे, यानी कि आज की चर्चा में मैं आपके सामने जिस विषय की विषय वस्तु प्रस्तुत करने जा रहा हूं उसे बड़े गंभीरता से सुनना और आपको हर कड़ी को जोड़ने का मौका मिलेगा। और समटाइम्स हम में से कुछ बाल कलाकार ये सोचते हैं, हम क्यों जाने इस बात को, हमसे कौन सी रिलेटेड है, आपसे भी रिलेटेड है। यदि आपका कोई बड़ा भाई, घर का कोई परिवार का सदस्य वर्ष 2008 में किसी बड़े कॉलेज से भी अगर पास आउट हुआ होगा तो भी उन्हें प्लेसमेंट में बहुत बहुत नुकसान उठाना पड़ा होगा। 2008 और 9 के बैच के जो पास आउट्स हैं उन्हें आज तक भी अपनी जॉब में उस मंदी का नुकसान देखने को मिलता है। उनकी प्लेसमेंट्स तब जाके अफेक्टेड हुई थी। बड़ी-बड़ी कंपनियों ने प्लेसमेंट देने बंद कर दिए थे, लोगों की जॉब की छटनी इंडिया में भी हुई थी, बहुत बड़ा नुकसान हुआ था। तब जब बहुत बड़ा बहुत बड़ा अगर मैं बोल रहा हूं तो इसको थोड़ा सा तो वैल्यू दीजिए आप और आज के इस कथन को सुनते चलिए। आपको शेयर मार्केट क्रैश क्या होता है ये मैंने कल बताया था, और जब मैंने कल बताया था ना तो इसके बारे में जिक्र भी किया था। अगर आप थोड़ा सा नीचे चलते हुए चलें, हालांकि थोड़ा नीचे चला गया, यहां 2008 का फाइनेंशियल क्राइसिस वर्ड मैंने कल के सेशन में लिखा है, उसी क्राइसिस को आज मैं आपको सिखा रहा हूं। ऐसा क्राइसिस जिसमें मार्केट माइनस सत्तावन परसेंट तक नीचे गिर गया था। एक दिन की घटना नहीं है साथियों, पूरी बड़ी स्टोरी है, पिक्चर की तरह है। बस आप तो अपनी कमर की पेटियां बांध लीजिए और तैयार हो जाइए। दुनिया में क्राइसिस आते हैं। अमेरिका का 2008 का क्राइसिस आज तक लोगों को, जो इस पीढ़ी के लोग हैं, उन्हें याद है। और अगर आपको भी याद हो तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप पुराने पुराने जमाने के, यानी कि हमारे टाइप के जमाने के व्यक्ति हैं तो जरूर बताइएगा। अच्छा, इसके साथ साथ आपके दिमाग में एक प्रश्न और बनता होगा, अमेरिका का क्राइसिस क्यों पढ़ रहे हो, क्या कभी इंडिया में क्राइसिस नहीं आया क्या? बिल्कुल आया था, उसको भी हम एक दिन डिस्कस जरूर करेंगे। फिलहाल के लिए आपको रिकमेंड करके जा रहे हैं, इंडिया में क्राइसिस आया था 1991 में। ये अपना कल या परसों का सेशन इसके ऊपर रखेंगे। तब स्थिति ये हुई थी कि भारत को अपना सोना गिरवी रखना पड़ गया था।
जो तस्वीरें आपको दिख रही हैं ना, ये Lehman Brothers की हैं, जहां लोग अपने ऑफिस से सामान निकाल निकाल करके बाहर जा रहे हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत के साथ ऐसा हुआ था जब देश की सरकार ने गुप्त रूप से अपना गोल्ड विदेशों में गिरवी रख दिया था, क्योंकि हमारे पास पेमेंट के लिए पैसे नहीं थे। जिस कहानी की चर्चा मैं आपको कह रहा हूं कि मैं परसों करूंगा, उसके ऊपर मैं आपको एक ऑडियो बुक सजेस्ट करके जा रहा हूं। लिंक कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, आप तब तक इसे सुन लीजिए। पूरी स्टोरी की पटकथा हम आपको बताएंगे। ये ऑडियो बुक है आपके लिए KUKUFM पर अवेलेबल है, आप इसे वहां से सुन सकते हैं। KUKUFM एक प्ले स्टोर पर अवेलेबल ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से आपको दस हजार के करीब किताबें, डिफरेंट टाइप्स की किताबें जो हैं वो अवेलेबल होती हैं, आप उन्हें सुन सकते हैं। बहुत सारे जैनर यहां पर उपलब्ध हैं और आप इन किताबों को सुनने के लिए मेरा रेफरल कोड AVASTHI50 यूज कर सकते हैं। एक साल के लिए दस हजार किताबें आपको ऑडियो बुक के रूप में उपलब्ध होती हैं। ठीक है, यहां से आप ये उन्नीस सौ इक्यानवे वाला जो मैंने क्राइसिस आपके सामने रखा है, इसे आज जाकर के सुन लीजिएगा। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स जिसके बाद में इंडिया में हुए और हम उससे निकल कर आए थे, आज मैं आपको सुना दे रहा हूं अपना वाला। और हाँ, इसको अगर आप लेना चाहें तो use my referral code AVASTHI50, जिसको आप यूज करके लिंक कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है, अपनी किताबें डाउनलोड कर सकते हैं, सुन सकते हैं, ड्राइव करते हुए भी सुन सकते हैं। ठीक है, बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है KUKUFM, दस मिलियन से ज़्यादा इसके डाउनलोड्स हैं, बहुत पॉजिटिवली लोग इसको रिकमेंड कर रहे हैं, आप भी इसे जरूर सुनें। तो चलिए अब मैं आपको लेकर के चलता हूं साहब उस जगह पर, उस सेशन के अंदर जहां पर हम चर्चा करेंगे एक ऐसी घटना की जिसने अमेरिका ही नहीं पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया था। क्या हुआ था ऐसा उस दिन, आइए मैं आपको बताता हूं। साथियों, आप सभी को यह तो मालूम होगा कि अमेरिका में आतंकी हमले, वही आतंकी हमले जिनकी बदला पूर्ति करने के लिए अमेरिका ने अफगानिस्तान को बीस साल, बीस साल तक गोलियों से छलनी कर दिया था, वो आतंकी हमला अमेरिका में हुआ था। और कब हुआ था? नाइन इलेवन के रूप में जिसे आप जानते हैं। साथियों, ये जो घटना थी अमेरिका के अंदर जिसने अमेरिका को पूरी तरह झकझोर दिया था, अराउंड 2001 की घटना है, जब अमेरिका के अंदर लोगों के अंदर एक हीन भावना पैदा हो गई थी कि यार हमारे ऊपर हमला हो गया, हम तो कभी अब ग्रो ही नहीं कर पाएंगे। उस दौरान एक पटकथा लिखी गई थी 2001 के दौरान, और 2008 को क्या हुआ वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो चलिए मैं अपनी कहानी को शुरू करता हूं आपको उस समय से, 2001 की कहानी से। देखिए साथियों, दौर था 2001 से 2004 के बीच का एक दौर था जिसे आप समझें। उस दौर में हुआ ये कि कुछ समय तक अमेरिकियों के अंदर ये भय बैठ गया कि हमारा तो कुछ नहीं हो सकता यार। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि हमारे ऊपर हमला हो गया, न नीरसता आ गई, नर्वसनेस आ गई, मार्केट टूट गया, अमेरिका पर हमला बड़ी बात थी। ये बिल्कुल वैसे है जैसे घर के बड़े छोटों को कूटते रहते हैं, लेकिन अगर कभी कोई छोटा पलट के झापट मार दे या कोई तीसरा व्यक्ति आकर के छोटों के सामने बड़े के थप्पड़ मार के चला जाए, भाई साहब बड़ा जो है ना वो नर्वस हो जाता है, बिल्कुल बिखर जाता है वो। कुछ वैसा ही हो रहा था। अमेरिका जब बिखर रहा था तो अमेरिकी federal reserve bank, देखिए इंडिया के अंदर जो काम आरबीआई करती है ऐसे ही अमेरिका के अंदर अमेरिकी federal reserve bank करती है। अमेरिकी federal reserve bank ने क्या किया साथियों, लोगों को मोटिवेट करने के लिए। अच्छा, मोटिवेशन क्या चीज का होता है? जैसे बच्चों को मोटिवेशन होता है चॉकलेट खिला दो, मिठाई खिला दो। बड़ों को क्या मोटिवेशन होता है कि इनको पैसा दे दो, क्योंकि बहुत से लोगों के लिए पैसा जो है ना वो प्लेजर है, उन्हें खुशी देता है। अब पैसा दे दो तो तरीका क्या अपनाए? अमेरिकी federal reserve bank ने क्या किया, लोगों में एक मोटिवेशन या फिर मार्केट को ऊंचा चढ़ाने के लिए अपने यहां की इंटरेस्ट रेट्स को घटा करके बहुत नॉमिनल कर दिया। आज आपको घर बनाना हो इंडिया में तो इस समय घर बनाने की जो इंटरेस्ट रेट है ना, जिस पर मकान आप किराए लोन पर ले सकते हैं, वो इंटरेस्ट रेट 8 से 8.5% के बीच में एग्जिस्ट कर रही है। अमेरिका में जिस समय हमले हुए थे उस समय इंटरेस्ट रेट 6% के आसपास चल रही थी। आप जरा विचार करो, यदि इंडिया को भी आप पर्सपेक्टिव में रखकर देखें, यदि आपको बैंक ये कहने लग जाए कि चिंता की कोई बात नहीं है, आप तो बढ़िया से हमसे पैसे ले लो, बोले कितना परसेंटेज ब्याज पे, आप कल्पना नहीं कर सकते। ब्याज कर दिया 1.75%। दोबारा सुन लीजिए, कहां तो 6% के आसपास इंटरेस्ट रेट चल रहा था, मैं एग्जैक्ट फिगर कोट नहीं कर रहा हूं, लेकिन इसे घटा करके federal reserve bank ने इंटरेस्ट रेट 1.5 से 1.75 के बीच ला दिया। यानी आपको पैसा लेना है ले लीजिए। इतने कम ब्याज पर पैसा बैंकों को ऑफर किया गया कि लोगों को पैसा लुटाओ। बोले इससे क्या होगा? बोले इससे यह होगा कि जिसको जरूरत नहीं है वो भी लोन लेने आएगा। आपको जानकारी होनी चाहिए साथियों, ये जो परसेंटेज पर लिया गया पैसा था ना, इतने कम परसेंटेज पर, इससे लोगों ने दबा के पैसा ले लिया, बैंकों से लोन ले लिया। अब बैंकों से लोन ले लिया, अमेरिकी अर्थव्यवस्था ये नहीं चाहती थी कि आप लोन लेकर के राजा हो जाएं, वो ये चाहती थी कि आप लोन लें लेकिन इससे कुछ खरीदें भी। अब ध्यान से सुनना, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी क्या है। अगर मैं आपको यह कह दूं कि आपको 1.5% पे या 2% पर लोन अवेलेबल है, आप क्या कैश मांगेंगे? हाँ जी, मैं तो कैश ही मांगूंगा, मेरे को तो कैश उड़ाना है। बैंक समझदार होती है, बैंक कभी भी बिना कोलेटरल के आपको लोन नहीं देती है। कोलेटरल का मतलब क्या होता है? बैंक ये पूछती है तुम लोन तो ले रहे हो, इसकी एवज में अपने पास से गिरवी क्या रखोगे? गिरवी शब्द थोड़ा सुनने में बाहियात सा लगता है, इसलिए आप याद करिए mortgage, कि आप mortgage में हमारे पास, वस्तु में हमारे पास क्या रखोगे। आप समझदार निकले, आपने कहा साहब मेरे पास तरीका है। बोले बताओ क्या तरीका है। आप मुझे लोन दो। बोले हाँ ठीक है, मैं लोन से घर खरीदता हूं। बोले ठीक है, और मैं घर के कागजात आपके पास गिरवी रख देता हूं।
वाह, आज भी यही होता है भाई दवे। यदि आप कभी घर खरीदने जाते हैं या कार खरीदने जाते हैं तो बैंक वाले आपको जो लोन देते हैं ना, उस लोन के देने के बाद वो उस गाड़ी के कागजात या घर के कागजात अपने पास गिरवी रख लेते हैं। ये जो गिरवी रखने की प्रक्रिया है ना, mortgage रखने की प्रक्रिया, यही सबसे बड़ी प्रक्रिया है। मतलब समझे कुछ आप? यहां अमेरिका में भी यही हुआ। अमेरिका में क्या हुआ अब जरा आप वो समझें। अमेरिका में साहब ये डेढ़ से पौने दो परसेंट ब्याज के ऊपर जो काम हो रहा था, इससे लोगों ने लोन में पैसे लिए, डॉलर्स लिए और डॉलर्स लेकर के खरीदने निकल पड़े मकान। अब आपको जानकर आश्चर्य होगा साथियों, अमेरिका में हर दूसरा व्यक्ति नया मकान खरीदने निकल पड़ा। स्थिति यह हो गई कि मकान के मार्केट में भाई साहब बूम आ गया। क्यों? उधर से लोग पैसे लेके आ रहे हैं, खरीदार लाइन में खड़े हुए हैं, मकान इंडस्ट्री एकदम आसमान छू रही है कि साहब मकान ले लो, मकान ले लो, लाइन लगी पड़ी है। आप यकीन मानिए कि उस दौर में 2001 से 2008 के बीच में अमेरिका का जो रियल एस्टेट मार्केट है वो आसमान छूने लग गया। उम्मीद है ये कहानी अच्छे से समझ में आ रही होगी, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। भाई जब पैसा मिल रहा है तो आप पैसे से क्या करेंगे? बैंक से लोन लेंगे, लोन की एवज में मकान खरीदेंगे, मकान के कागज बैंक में गिरवी रखेंगे। ठीक है साहब। आज उदाहरण के लिए अपने देश में एचडीएफसी का आप उदाहरण समझिए। एचडीएफसी बड़ी मात्रा के अंदर घर खरीदने के लिए लोन देती है लोगों को, है ना। हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कंपनी के नाम से ही तो एचडीएफसी है, यानी कि ये काम ही यही है इसका कि साहब हाउसिंग डेवलपमेंट कराना है, लोगों को घर दिलाना है। अब आप सोचो कि एचडीएफसी ने इतने सस्ते लोन कर दिए कि हर दूसरा आदमी घर लेने आ गया, घर लेकर के घर के कागजात एचडीएफसी को दे गया कि ये पकड़ो साहब घर के कागजात, अब मुझे घर दे दो। अब देखो इस बीच में क्या हुआ ना कि जब बहुत ज्यादा खरीदार आ गए, उदाहरण के लिए मानकर चलो कि जहां एक मकान पांच लाख रुपए का था, उदाहरण के लिए बता रहा हूं मैं, पांच लाख में हालांकि मकान तो इंडिया में भी नहीं है, लेकिन एक बार के लिए पांच लाख का मकान था, बड़ी मात्रा में अगर खरीदार आ गए तो परिणाम क्या निकलेगा, यही पांच लाख का मकान पंद्रह लाख का हो जाएगा। आप कहेंगे ऐसे होता है क्या? रियल एस्टेट का मार्केट एकदम शूट होता है साहब, एकदम हवा की तरह ऊपर रॉकेट बन के जाता है। यह भी यहां पर हो रहा था, पांच लाख का मकान पंद्रह लाख का मकान महंगे होने शुरू हो गए थे। ठीक है, बैंक ने आपको लोन दिया था पांच लाख का, अब उसको लग क्या रहा है बैंक को कि उसके पास तो पंद्रह लाख का मकान गिरवी रखा हुआ है। बैंक यही सोच करके लोन दिए जा रही है कि वाह मजा आ गया, एक शूडो मार्केट क्रिएट हो गया। खैर चलिए अब यहां से आगे बढ़ते हैं। उम्मीद है आपको यहां तक की कहानी समझ में आ गई होगी। इसी बीच में जो आज मैं आपको केस में उदाहरण लिया एचडीएफसी का, इंडिया के अंदर एक शब्द चलता है जिसका नाम है too big to fail, TBTB, too big to fail, tbtf, यानी कि इतनी बड़ी बैंक हो जाए जिसकी फेल होने की संभावना नगण्य हो। ऐसे ही अमेरिका के अंदर एक बैंक थी जिसका नाम था Lehman Brothers. ये Lehman Brothers लगभग डेढ़ सौ साल पुरानी बैंक थी, 1840-50 के आसपास की बैंक थी।
इसके बारे में भी यही कहा जाता था, it is too big to fail. आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि इसने 600 बिलियन डॉलर से ज्यादा के तो mortgage रखे हुए थे, इतने लोन बांटे हुए थे इसने। आप सोचकर देखो कितनी बड़ी बैंक, मतलब H D F C, H D F C कहीं अड़े नहीं उसके आगे, इतनी बड़ी बैंक थी वो। आप अंदाजा लगा सकते हैं। उस समय वो अमेरिका की चौथी सबसे बड़ी बैंकों में से थी। जैसे इंडिया में अगर अपन एसबीआई ले लें, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, एक दो प्राइवेट बैंक और उठा लो, पीएनबी, पीएनबी उठा लो, ऐसी उनमें से एक बैंक अमेरिका की थी वो। अब उसके साथ क्या हुआ, वो अपने आप का नाम जैसे एचडीएफसी इंडिया के अंदर मकान को लोन दिलाने के लिए जानती है, एच, ऐसे ही ये Lehman Brothers अपने आप को जाना करती थी कि साहब मुझे जानते हो तो मेरे लिए ये जान लो कि मैं मकान दिलवाती हूं। ठीक है साहब। अब Lehman Brothers ki kahani आगे बढ़ती है साहब। Lehman Brothers ने उठा करके लोगों को लोन देना शुरू किया, बढ़िया मात्रा में लोन देना शुरू किया, कोई बात नहीं। दिक्कत कब आना शुरू होती है, अब उसकी तरफ हम आगे बढ़ते हैं। 2008 में अचानक मंदी कैसे आती है, अब उसको समझें। अब आप देखिए, अब एक बैंक है, उस बैंक का नाम है Lehman Brothers. अब आपको कहानी में यहां तक समझ में आ जाना चाहिए। Lehman Brothers ने लगभग समझो कि 600 बिलियन डॉलर के क्या दे रखे हैं, mortgage लोन दे रखे हैं, लोगों को बांट रखा है, पैसा दे रखा है, मकान के कागजात खुद के पास ले रखे हैं, मकान के कागजात खुद के पास और धन दुनिया के पास दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। एक समय तक यह माना जाता था कि अमेरिका में Lehman Brothers से ज्यादा जमीन किसी के पास नहीं है। क्यों? क्योंकि सबके कागजात तो इसी के पास रखे हुए हैं, सबसे बड़ी बैंक ही सबसे बड़ी लैंड ओनर है। कोई बात नहीं साहब, यहां तक भी सही है। लेकिन मुसीबत यह है ना कि बैंक केवल, अगर मान लो बैंक के पास कोई आम आदमी गया, देखिए बैंक के पास दो तरह के कस्टमर होते हैं। एक कस्टमर को वो कहता है प्राइम कस्टमर। प्राइम कस्टमर का मतलब होता है यदि आपने इससे पैसा मांगा तो ये तुरंत चुका देगा। एक कस्टमर होता है sub prime customer. Sub prime customer का मतलब समझो कि ये लोन लेने तो आ गया, लेकिन अगर इसके साथ एक भी चोट हो गई तो ये पैसा नहीं चुका पाएगा। ऐसा कस्टमर इनकी नजर में सब प्राइम कस्टमर होता है। ठीक है, प्राइम कस्टमर जो मतलब ऐसे कस्टमर जिनके पास में एक आध धन का साधन और भी है, चुका भी देंगे, थोड़ा बहुत बैंक बैलेंस भी है। सब प्राइम वो है, वो तो इसलिए आ गया कि लोन सस्ते हो गए तो ले लेते हैं। तो ये दूसरा प्राणी जो है वो सब प्राइम कस्टमर कहलाता है। ठीक है, इन दिनों जब लोन सस्ते हुए थे ना, तो Lehman Brothers के पास में जो सबसे ज्यादा मकान खरीदने लोग आए थे वो सब प्राइम कस्टमर्स प्रकार के थे कि साहब मेरे को लोन दे दो, अब तक तो मिल नहीं रहा था लेकिन सरकार बांट रही है तो मैं भी ले ही लूं। इस तरह के लोगों के मकान भी इनके पास में भर भर के रखे हुए थे। कोई बात नहीं, Lehman Brothers लेकिन मकान अगर जैसे कल को मान लो कोई बैंक है तो बैंक से धन भी मांगने आएगा, कोई अमीर प्रकार का जो मतलब इनका वो है व्यापारी है, वो आकर के Lehman Brothers से कहा कि भाई साहब मुझे कुछ पैसे की जरूरत है, तो बैंक क्या करेगी? ये थोड़ी कि ले मकान ले जा, आज इसको चला के देख लेना, ऐसा तो नहीं होगा। तो क्या होगा, मकान ले जा ये वाली स्थिति नहीं होगी। दैट मींस यहां पर कुछ और किया जाएगा और कुछ और क्या किया जाएगा, तो यहां पर बैंक के साथ में पैसे से ही व्यापार होगा, और जब पैसे से ही व्यापार होगा तो Lehman Brothers पैसे दे कहां से, क्योंकि उसने तो सबको बांट दिए, अब तो उसके पास मकान के कागजात रखे हैं, इसको पैसे की जरूरत पड़ी। अब ये क्या किया Lehman Brothers ने, अपने पास जितने भी मकान थे, अब ध्यान से देखना व्यापार ऊपर की तरफ हो रहा है, Lehman Brothers ने 600 बिलियन डॉलर के आसपास के मकान रख रखे हैं अपने पास। ये किसी और व्यक्ति के पास जाता है, थर्ड पार्टी के पास। थर्ड पार्टी कौन हो सकती है? अब कोई और बैंक पकड़ लो, उस बैंक के पास गया और कहा कि देखो भाई, तुमको पता है कि मैंने लोगों को लोन दे रखा है। बोले पता है, मेरे पास इतना सारा मकान है, मैं चाहता हूं कि इनमें से 100 बिलियन डॉलर के मकान मैं आपके पास गिरवी रख दूं। अब आप सोचना, समझो उदाहरण के लिए HDFC किसके पास जा रही है? SBI के पास। कह रही है कि साहब 100 बिलियन डॉलर के मकान आप मुझसे अपने पास गिरवी रखवा लो, जो मैंने अपने पास रखे हुए हैं ना वो गिरवी रखवा लो। बोले क्यों भाई, क्यों रखवा लूं? बोले मुझको पैसे की जरूरत है। तो अब ये third party that means SBI बोलेगी कि यार मकान तो मैं रख लूंगा या रख लूंगी तेरे वाले, मुझे क्या मिलेगा? बोले आपको जो ब्याज मुझे मिल रहा था वो ब्याज आप ले लो, इसके अलावा एक परसेंट ज्यादा ब्याज ले लो। एसबीआई ने कहा ठीक है, कमाई तो मुझे भी करनी है, दे जा भाई तेरे मकान। अब मकान देने के लिए इसने 100 बिलियन डॉलर के मकान इनके पास में कोलेटरल के रूप में जमा करा दिए। इस कोलेटरल को ही मेरे प्यारे साथियों सीडीओ के नाम से, कोलेटरल डेट ऑब्लिगेशन के नाम से जाना जाता है। सीडीओ, कोलेटरल डेट ऑब्लिगेशन। ये सीडीओ उठा करके इसने Lehman Brothers ने थर्ड पार्टी को पकड़ा दिया कि लो साहब आप अपने पास इसको जमा रख लो, 100 बिलियन डॉलर का मुझे 100 बिलियन डॉलर कैश करके दे दो। लेकिन साहब जब मार्केट में थर्ड पार्टी को यानी एसबीआई को यह बात पता लगी कि यार इन्होंने जिन लोगों को लोन दे रखा है वो तो बड़े ही सस्ते किस्म के लोग बाग हैं, बड़े ही गरीब किस्म के लोग बाग हैं, उनका क्या करें? तो ऐसी स्थिति में उन गरीब किस्म के लोग बागों के पास जो पैसे का अभाव है उससे निपटने के लिए इसने Lehman Brothers ने कॉन्फिडेंस के नाम पर क्या दिया? कॉन्फिडेंस के नाम पर Lehman Brothers ने इनसे कहा, एसबीआई से कहा, क्या कहा कि साहब आप चिंता ना करें, मेरे पास में पैसा तो है ही, मैं आपको एक गारंटी और दे देता हूं कि आपके इन सीडीओ को, कोलेटरल डेट ऑब्लिगेशन को इंश्योरेंस में और बदल देता हूं, यानी मैं गारंटी देता हूं कि आपको ये पैसे मिल जाएंगे और इसके साथ साथ मैं इनका इंश्योरेंस भी करा के देता हूं। गलती से मान लो यदि ये पैसे मैं नहीं दे पाया तो एक इंश्योरेंस कंपनी आपको वो पेमेंट कर देगी।
अब ये कौन आ गया साहब? अब एक तीसरी कंपनी समझ लो एलआईसी इसके अंदर इन्वॉल्व हो जाए। बड़ी कहानी है साहब, ये बहुत बड़ी कहानी है, ठीक है ना। अब तीसरी कंपनी मान लो एलआईसी, अमेरिका के अंदर जो कंपनी आई थी उसका नाम था एआईजी, अमेरिका की सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी। वो आती है और वो कहती है कि ये जितने भी सीडीओ हैं यानी कोलेटरल डेट ऑब्लिगेशंस हैं, इनकी मैं इंश्योरेंस करने को तैयार हूं। इंश्योरेंस करने को तैयार हूं मतलब अगर Lehman Brothers ये पैसे नहीं चुका पाया तो मुझे इंश्योरेंस का पैसा दे दो। इंश्योरेंस का मतलब आप लोग मुझे इनकी कीमत का कुछ पैसा दे दो, अगर गलती से ये फेल मारता है तो मैं आपको वो पैसा खुद से चुका कर दूंगी। लीजिए साहब, इसने इंश्योरेंस करके पकड़ा दिया। किसको? एसबीआई को। एसबीआई बेफिक्र हो गई, एसबीआई को अब कोई टेंशन ही नहीं है, सारी सिस्टम समझ में आ गया होगा आप लोगों को, कोई दिक्कत से कहीं तक कोई दिक्कत नहीं है। देखो Lehman Brothers के पास मकान थे, पैसा नहीं था। एसबीआई के पास पहुंचा, यानी कि उनकी जो बड़ी बैंक है उसके पास पहुंचा कि सर मकान गिरवी रख लो, मुझे पैसा दे दो। Lehman Brothers ने पैसा ले लिया। ऐसे ही तो हुआ ना सब। अच्छा, इसको डर था कि कहीं पैसे डूब ना जाएं, इसको इंश्योरेंस मिल गया। किससे मिल गया? एआईजी से। जैसे ही एआईजी ने इंश्योरेंस दिया, सबकी हिम्मत बढ़ गई। सबकी हिम्मत क्यों बढ़ गई? कि जब कोलेटरल डेट ऑब्लिगेशन सिक्योर्ड है ही तो फिर हमें डरने की क्या जरूरत है। भाई साहब, Lehman Brothers से बहुत सारे लोग इनके इस सीडीओ को लेने आ गए कि लाओ साहब मुझे दे दो, मैं आपको पैसा देने को तैयार हूं। यानी मार्केट के अंदर केवल एआईजी के द्वारा किए गए एक प्रयास से, जिसमें कि वो क्रेडिट के एक गारंटी दे रही थी, उसके कारण से बहुत सारे लोग Lehman Brothers के लिए दातार बनकर आके खड़े हो गए। कोई बात नहीं, ये भी ठीक था। अब कहानी में पलटी कहां से आती है, आप वो सुन लीजिएगा। मतलब आप इस स्टोरी चार्ट को अब यहां से समझ पाएंगे। कोलेटरल डेट ऑब्लिगेशन जो था वो थर्ड पार्टी के पास एआईजी ने आकर के इनसे कह दिया कि मैं आपको क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप करके दे दूंगी, आप चिंता मत करिए, पैसा ना मिले तो मेरे पास आ जाना, पैसा चुकाने के लिए मैं बैठी हूं। कहानी थोड़ी क्लिष्ट होती चली जा रही है। अब कहानी का टर्निंग पॉइंट आता है। मामला कहां से शुरू हुआ था अगर आपको याद हो? मामला शुरू हुआ था जब ब्याज दरों में जो कटौती थी वो 6% से इतना की गई थी। क्यों की गई थी? अमेरिकियों में यह विश्वास दिलाने के लिए कि तुम चिंता मत करो, तुम खरीदारी कर करो, तुम्हारी टेंशन दूर हो जाएगी, कोई बात नहीं। यह किसने किया था? federal reserve bank, जो कि अमेरिका की आरबीआई है, उसके द्वारा यह काम किया गया था। अब चूंकि मार्केट के अंदर 5 का मकान 15 का हो चुका है, महंगाई बढ़ चुकी है, तो महंगाई को नियंत्रित करने का काम भी किसका है? इसी federal reserve bank का है। इसी को तो मॉनेटरी पॉलिसी कहते हैं। federal reserve bank ने पलटी मार दी, जो कि रिसेंटली इन दिनों भी मारी थी इसने। पलटी क्या मारी इसने? federal reserve bank ने अपनी इंटरेस्ट रेट पलट दी, यानी यहां से वापस ये कर दी कि 1.5% वाले अब 6% चुकाएंगे।
मामला सोचो क्या हुआ होगा। डेढ़ परसेंट वाले छह परसेंट चुकाएंगे, मामला सोचो क्या हुआ होगा। हालत खराब। हालत खराब किसकी? जिन्होंने किश्तें चुकानी थी उनकी। किश्तें कौन चुकाने वाले थे? किश्तें जिन्होंने मकान सस्ते खरीदे थे, उनकी ब्याज दरें बढ़ गई। उन्होंने कहा सर मेरे पास पैसा नहीं है, लेकिन डर भी नहीं है। डर क्यों नहीं है? बोले आपने तो पहले ही मेरा मकान गिरवी रख रखा है, जमा कर लो अपने पास। परसा फिर गया। मतलब समझो, जो दुकान था, जो, जो मकान खरीदा था, जो Lehman Brothers के पास था, क्योंकि Lehman Brothers तो लोगों को लोन दे रहा था, Lehman Brothers ने लोन के पैसे वापस मांगे कि भाई ब्याज बढ़ गया, ब्याज दो। दुनिया ने कहा सॉरी सर नहीं दे पाएंगे। क्यों नहीं दे पाएंगे? क्योंकि सर इतना तो कमाते ही नहीं है, महंगाई बहुत बढ़ गई। तो बोले फिर क्या हुआ? बोले आप मेरा मकान जो है ना वो अपने पास गिरवी रखा, रखा हुआ है ना, उसको बेच के निकाल लो। Lehman Brothers गया और उस मकान को बेचने के लिए मार्केट में पहुंच गया। बोले कोई दिक्कत नहीं है, उतना सारा mortgage है, अपन मकान बेच देते हैं। याद रखना प्रॉपर्टी का नियम, जब आप खरीदने जाते हो तो महंगी मिलती है, लेकिन जब आप बेचने जाते हो तो दाम नहीं मिलते हैं जनाब। दोबारा सुन लीजिए, जब आप खरीदने जाते हो तो महंगी मिलेगी और आप जब बेचने में जाओगे ना तो सस्ती बिकेगी। यही तो नियम है प्रॉपर्टी का। Lehman Brothers मार्केट में बेचने उतरी, लोगों में हड़कंप मच गया। Lehman Brothers मकान लोगों के नीलाम कर रही है, ये तो मरे का माल है, सस्ते में मिलेगा। और मरे का माल जब सस्ते में मिलेगा सोच करके आता है, तो भाई साहब जिसकी कीमत आप 15 लाख सोच रहे थे, लोग उसके 5 लाख देने को भी तैयार नहीं हो रहे थे। मतलब दाव उल्टा पड़ गया। यानी Lehman Brothers जब पैसा वसूल करने मार्केट में उतरी, लोग एकदम चौंक गए कि यार इसका मतलब मकानों की तो ये ओरिजिनल कीमत है ही नहीं, बेचना पड़ रहा है, इसका मतलब लोगों के पास पैसा खत्म हो गया है। पलटी ऐसी जब खाई, भाई साहब इधर इनकी सांसें चढ़ गई। किसकी? थर्ड पार्टी की। क्यों? क्योंकि 15-15 लाख के मकान कह करके 100 बिलियन के मकान थर्ड पार्टी को यानी एसबीआई को बेच रखे हैं। उदाहरण के लिए एसबीआई को बेच रखे हैं, समझे आप? एसबीआई ने सोचा कि यार ये जो हंड्रेड, हंड्रेड बिलियन डॉलर का माल हमको देकर के गया है, ये 100 का नहीं है, ये कम का माल दे गया हमको। इनके बीच में घबराहट आ गई कि यार ये तो उल्टा हो गया हमारे साथ, ये तो हमको सस्ता माल दे गया। ये लेकिन चिंता से फ्री थे। क्यों? क्योंकि इनको कहा गया चिंता मत करो, अपन को तो एआईजी वालों ने, एआईजी अमेरिका की एलआईसी, बोले एआईजी वालों ने अपन को सिक्योर कर रखा है, डरने की जरूरत नहीं है, ये पैसा दे देगी। ये गए इसके पास, एआईजी वालों के पास कि एआईजी वालों, बोले हां सुनो, वो जो 100 बिलियन का सीडीओ था ना हमारे पास, उतने का बिक नहीं रहा, हमें पैसा चाहिए। एआईजी ने कहा I am sorry. बोले क्यों? बोले मुझे थोड़ी पता था ये सब हो जाएगा, मैं तो वैसे ही इंश्योरेंस बांटती फिर रही थी।
बोले पागल है क्या, इंश्योरेंस बांटने वाली कंपनी के पास में इतना पैसा होना चाहिए कि गलती से उस इंश्योरर ने वापस क्लेम कर लिया तो वो चुका तो पाए। एआईजी ने कहा I am sorry, मैंने ने तैयारी नहीं करी थी, मैंने सोचा Lehman Brothers दे रही है तो सही होगा, मैंने तो इंश्योरेंस के थ्रू पैसे कमाने के लिए इंश्योरेंस बांट दिया। अरे भाई साहब, इस एआईजी ने ना जाने कितनी बैंकों को ऐसे कह के टोपी पहना रखी थी। हर बैंक का कोलेटरल सीडीओ कर करके इंश्योरेंस के पैसे कमा के एआईजी बैठी थी, लेकिन इसके तो जेब में रकम ही नहीं थी। इसके जेब में रकम नहीं थी तो इन थर्ड पार्टी वालों का तो भांटा फूट गया कि ये क्या करें। ये दिन था 15 सितंबर 2008 का, जिस दिन एआईजी ने कहा I am sorry, मेरे पास पैसा नहीं है। बोले अब अब हो गया काम। बोले अगर पैसा नहीं है तो? बोले पैसा नहीं है तो घर जाओ। ये न्यूज जैसे ही बाहर आई कि एआईजी के पास भी पैसा नहीं है, इधर Lehman Brothers के पास भी पैसा नहीं है क्योंकि जनता चुका नहीं रही है। Lehman Brothers ने रातों रात बैंकरप्सी, दिवालिया होने का लेटर छापकर सरकार को दे दिया कि श्रीमान पैसा खत्म, अब हम नहीं चुका पाएंगे, हमें दिवालिया घोषित कर दिया जाए। सोचो 160 साल पुरानी कंपनी, अमेरिका की चौथी सबसे बड़ी बैंक रातों रात दिवालिया हो गई। आपने कहा होगा सर इसको कूटा नहीं किसी ने, <laughs> ये, ये गलती दे रही थी। सरकार कूटना तो चाहती थी इसको, पर सरकार को पता था अगर इसके साथ कुछ गड़बड़ कर दिया तो इसने तो बहुतों को इंश्योरेंस बेच रखा है, बर्बादी छा जाएगी सब जगह। तो सरकार ने, यानी कि अमेरिकी सरकार ने इस एआईजी को लगभग, डेटा बताते हैं कि 80 बिलियन डॉलर के आसपास इसको फंड दिया और इसके 80% शेयर खुद ने ले लिए सरकार ने, ओबामा सरकार ने, और कहा कि तुम पहले जिनका इंश्योरेंस बांट रखे हो पहले उनको पैसा दो, पैसा चुकाओ ताकि उनके सीडीओ डूबे नहीं, ताकि इतनी सारी दुनिया की कंपनी back to back fail ना मारे। एआईजी को सरकार ने बचाने का प्रयास किया, लेकिन Lehman Brothers को कोई नहीं बचा पाया। इतना बड़ा जहाज मिनटों में डूब गया। उम्मीद है आपको कहानी बड़े ही रोचक अंदाज में हमने आसान भाषा में बिल्कुल लेमैन अंदाज में समझाने का प्रयास किया है और वो आपको समझ में आ गई होगी। हालांकि मुश्किल था आपको समझ में आए ऐसी बातें एक बार में, क्योंकि इसमें बहुत सारी टेक्निकल टर्म्स इन्वॉल्व थी, लेकिन फिर भी अगर आ गई हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। कोशिश तो की थी, बाकी आपके सामने है। एआईजी को तो सरकार ने बचा लिया, Lehman Brothers को कोई नहीं बचा पाया। हालत यह हुई कि इसके कारण जितनों के भी पैसे लगे थे सब स्वाहा हो गए। अमेरिकी मार्केट एकदम धड़ाम हो गया। धड़ाम होने का असर यह पड़ा कि कंपनियों ने अपने यहां से लोगों को निकालना शुरू कर दिया। Lehman Brothers जिसके पास लगभग 25,000 कर्मचारी काम करते थे, टर्नओवर जिसका 150 बिलियन डॉलर सालाना होता था वो अचानक शून्य पर चला गया। शेयर मार्केट जितना था उसका एकदम 57% एक ही दिन में टूट गया। हाहाकार मच गया, लोगों के प्लेसमेंट्स रुक गए और आज भी जब इस चीज को याद करते हैं तो लोगों की रूह कांप जाती है। खैर कोई नहीं, उम्मीद है आपको पूरी कहानी समझ में आई होगी। ये सारी कहानी मैंने इंग्लिश में एज इट इज यहां पर लिख करके कंटेंट के साथ आपको उपलब्ध करा दी है। जो बातें बाजार के नाम से टेलीग्राम चैनल है, हम वहां पर साझा कर देंगे। mortgage क्या होता है, सीडीओ क्या होता है, ये सारी कहानियां मैंने आपको यहां पर लिख करके दे दी हैं। आप एक बार के लिए पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा। मैंने आपको आसान भाषा में समझा दी है, फिर भी आपके लिए एक नोट्स के रूप में उपलब्ध रहे, इसके लिए हम अपने टेलीग्राम पर इसे साझा कर देंगे। ठीक है, 1991 का जो रिसेशन इंडिया का आया था वो भी मैं आपको जरूर बताऊंगा परसों, लेकिन उससे पहले आप जाकर के AVASTHI50 कोड लगाकर जो मैंने लिंक आपको कमेंट बॉक्स में दिया है ना KUKUFM का, वहां जाकर के आप सुनिए कि वो दिन क्या था जिस दिन हमें अपना गोल्ड गिरवी रखना पड़ा था, इंडिया के साथ ऐसा क्या हुआ था। जाइए, 10,000 किताबें हैं KUKUFM पर, आप जाकर के सुन सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।